आइए सुने कार्यक्रम Hawamahal.
प्रस्तुत है डॉक्टर गंगा प्रसाद विमल की लिखी Jhalki Tehqiqaat.
इतनी देर से तो आज अखबार आया और फिर वही बोर खबरें, वही दहेज के लिए दुल्हनों को जलाना। अरे सारी लड़कियों को मार डालोगे क्या दहेज खोर राक्षस हो? किसी ने महिला से सोने की चेन खींच ली। वही आतंकवाद, बस जगहों के नाम भर बदल दो तो लोगों के चेहरे जैसे वही वही हैं। अरे आता हूँ भाई, पहले अखबार तो पलटने दो। अरे ये क्या, कोई कवि मर गया? आश्चर्य, मैं तो इसे तभी मरा हुआ समझ रहा था जब इसकी कविताएँ पढ़ता था।
क्या मिस्टर उनियाल यहीं रहते हैं?
अब भाई उनियाल के डेरे पर उनियाल नहीं रहेगा। अब बात कैसी हुई कि शेर के डेरे पर हम श्रीमान गीदड़ को खोजें? अब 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 पुलिस वाले? मैं मैं, मैं
घबराओ नहीं, ये बताओ कि क्या मिस्टर उनियाल यहीं रहते हैं?
जी जी ओ, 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 उनियाल मैं ही हूँ।
अच्छा अच्छा, चलिए आपको थाने बुलाया है।
किस किस लिए किस लिए?
अरे चलो भी भाई।
भाई थाने और मैं? आखिर क्या वजह है, कुछ तो बताओ। मैंने तो कभी कहीं कोई जुर्म भी नहीं किया भाई, सपने में भी नहीं। माँ कसम आपको गलत फहमी वो।
अरे उनियाल साहब, घबराते क्यों हैं? हमारे साहब ने हमें हुक्म दिया कि आपको ले आए, अब होगा उन्हें कोई काम।
अब, अब देखिए ना कि वो।
चलो भी जनाब, आप जैसे अच्छे आदमियों को जुर्म के लिए क्यों बुलाएँगे भला? आ, मेरा तो ख्याल है साहब कि साहब को राइटर्स लोग बहुत अच्छे लगते हैं, इसीलिए बुलाया होगा।
तब तो ठीक है, पर मुझे दहशत होती है। मैंने थानों के ऐसे ऐसे किस्से सुन रखे हैं कि उन्हें सुनकर तो पुलिस वालों के भी रोंगटे खड़े हो जाएँ।
<laughs> अरे भाई वाह, राइटर हो तो आप साहब थानों के किस्सों से पुलिस वालों के रोंगटे खड़े करना। <laughs> भाई वाह, बात का मज़ा आ गया।
ऐसा ना हो भाई कि थाने पहुँचते ही मुझे मज़े आने लगे। नहीं, मेरा मतलब कि पुलिस महकमा फालतू तो नहीं बैठा है आजकल। इधर आप लोग पकड़ धकड़ भी कुछ नहीं कर रहे।
अरे नहीं साहब, आप क्यों घबराते हैं?
नहीं, घबराने की बात नहीं। भाई, कहीं पुलिस महकमा पब्लिसिटी लेने के लिए मुझे घेर कर दिलचस्प खबर ना बना दे। भाई, मेरे जैसे उकताए हुए लोग दिलचस्प खबरों के लिए मरे जा रहे हैं।
अच्छा लीजिए, हम पहुँच गए थाने और वो रहे हमारे साहब।
ये क्या? अरे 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 देखो भाई, क्यों कस रहे इस नौजवान को?
चुप है चल अपना काम कर।
आइए आइए मिस्टर उनियाल। हम आप ही का इंतज़ार कर रहे हैं। मेरा नाम सिंह है।
हेलो।
देखिए मिस्टर उनियाल, कल शाम आप कहाँ थे?
जी, शाम को? कुछ याद नहीं आ रहा।
इसका मतलब है आप कुछ छिपा रहे हैं। देखिए, सिक्योरिटी से आप कुछ भी नहीं छिपा सकते हैं।
मैं कुछ भी नहीं छिपा रहा हूँ।
हमें तो वायरलेस से खबर मिली थी कि आप कल उन लोगों के साथ थे जिन्होंने पथराव किया, मारपीट की।
ओहो! अच्छा तो आप उस चौराहे की बात कर रहे हैं जहाँ कुछ नौजवान आ, कुछ नारे लगा रहे थे ज़ोर ज़ोर से।
<laughs> आए ना रास्ते पर तो बस हमें जल्दी से उनके नाम बता दो। सब सालों को गिरफ़्तार करके उनकी मुश्कें ना बांधी तो मुझे सिंह ना कहना।
पर साहब मैं तो उस जगह से कोसों दूर खड़ा था मुझे तो कुछ भी पता नहीं।
अभी पता चल जाएगा। रामदीन रामदीन, जरा कलम नवीस को तो बुला ला।
आया हुजूर लेकिन कलम नवीस की कलम गुम हो गई है।
वो भी थाने में?
एक को बंद करवा दूँगा, जल्दी निकालो।
अच्छा दूसरी कलम ले लो। उस जेब कतरे का क्या हुआ?
इंस्पेक्टर बजरंग उसकी मालिश कर रहे होंगे हुजूर।
बुलाओ उसे। देखो न्याल, अभी फ़ाइल आ जाएगी, नामों का पता चल जाएगा। तुम साफ़ साफ़ उन लोगों के नाम बता दो जो वारदात में शामिल थे। तो मैं तुम्हें वायदा मुआफ गवाह बना दूँगा।
पर सर मैं वहाँ था ही नहीं।
साहब मैंने इसे कसकर बांधा भी लेकिन फिर भी नहीं बकता।
इसे कचौड़ी खिलाओ।
तो ले और ले ये ले।
आ, मार डाला भाई मार डाला
देखा, गूँगा बनता है। बता बे, तेरे साथ और कौन थे?
जी पहाड़गंज का बिल्ली और नबी करीम का शौकी।
इनके नाम पते नोट करो।
जी साहब।
और देखो, जिसे कचौड़ी खिलाने से खुश कर सकते हो, उसे तुम सुबह से लस्सी पिलाए जा रहे थे हाँ?
<laughs> मैं मैं तो वहाँ था ही नहीं सर।
पीली कमीज वाले आदमी के रूप में तुम क्या वहाँ नहीं थे? जल्दी जल्दी नाम बताओ।
जी ऐसा है कि
सोच लो सोच लो, एक मिनट में सोच लो। मैं जरा साले दो तीन गुंडों को ठीक कराऊं। गली मोहल्ले में दिन रात गुंडागर्दी करते हैं और यहाँ आकर शरीफों के बेटे बन जाते हैं। इनकी तो
मार डाला। आपके छोड़ दो हुजूर। बता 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 बता
उफ, थोड़ी सी जान छूटी। ये सिंह तो पूरा राक्षस है। तो क्या करूँ मैं? मैं सचमुच वहाँ था ही नहीं। मैं खड़ा था बहुत दूर। बस तमाशबीनी जान को बनाई। सोचता हूँ साले अपने तमाम दुश्मनों को फंसा दूँ। साले नाई को जो हमेशा मुझे देर तक इंतज़ार करवाता है और तमाम दुश्मनों को।
पुलिस वाले बेवकूफ़ हैं, हैं? हाँ तो मिस्टर न्याल, सोच लिया आपने नाम?
जी कठिन है।
देखो मिस्टर, अगर घी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो सोच लो, सोच लो। मैं जरा एक मामला निपटा आता हूँ। बजरंग,
जी साहब।
सारे शराबी जुआरी इकट्ठे ले आए हो ना?
जी साहब लॉकअप से निकालकर बगल के कमरे में।
आओ जरा उनकी भी सेवा कर डाले हैं? हाँ।
तो अच्छा रहे। मैं पहले फंसाता हूँ राम बाबू को। क्या हुआ जो मुझे स्कूल में पढ़ाते थे? मारते तो बहुत ज़्यादा थे। जो लोग भी तन कर रहते थे एक एक को।
हाँ तो न्याल जी, बताओ ना कुछ, दो चार नाम ही सही। शाम तक अगर चार छह भी ना पकड़े गए तो हम ऊपर वालों को क्या जवाब देंगे?
जी बात यह है कि
हाँ हाँ हाँ, याद करो, अरे आप हमें उनके कपड़ों के रंग ही बता दें। हम तो सालों को रंगरेज के घर से पकड़ कर ले आएँगे।
जी, आप जानते ही हैं वो लोग ढोल नगाड़े लेकर वहाँ खड़े थे।
अपराध की दुनिया का यही तो नया तरीका निकाला है उन्होंने। साले सब सुल्ताना डाकू के बहनों ही लगते हैं। नए से नया आइडिया ले आते हैं। सोचते होंगे पुलिस वाले खूसट हैं, हाँ? हाँ तो जल्दी जल्दी नाम बताओ ना। मेरे हाथ की खुजली भी मिटे। पकड़कर गधों की औलादों को मज़ा ना चखाया।
हाँ, एक तो ओमी नाई।
<laughs> भाई वाह वाह। तुमने तो नाम भी बता दिया। बजरंग बजरंग, जा साले ओमी को पकड़ ला। साला बहरूपिया।
आप उसे जानते हैं?
हम लोग किसे नहीं जानते। बस तुम हमें आदमी का नाम बताओ, हम उसे कहीं से भी खींच ले आएँगे। हाँ ये तो तुमने बताया। और कौन कौन थे?
और और वो
हाँ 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 सोच लो, पूरी रात सोच लो।
आ, और नाम तो याद नहीं आ रहे साहब।
सोच लो भाई राइटर जी, आप तो कलम से लिखते हो और हम लिखते हैं इस हथेली से। देख लो, पूरी आठ इंच लंबी है। एक खींच कर पड़े तो हफ्तों जबड़े दर्द करते नज़र आए।
याद आया साहब।
<laughs> भाई इस हथेली के जादू से बड़ी चीज़ें याद आ जाती हैं भाई हा?
ऐसे ही हथेली से याद आया साहब, वो नत्थीलाल मास्टर। बचपन में मुझे बहुत पीटा था उसने। उसकी हथेली के थप्पड़ की अब तक याद है मुझे।
हवलदार, जाओ उस नत्थीलाल मास्टर को भी पकड़ लाओ। हाँ तो न्याल साहब, और कौन?
एक मेरा पड़ोसी भी है साहब, उसकी बीवी रोज मेरी बीवी से झगड़ा करती है और वो आदमी अपनी बीवी को कुछ नहीं कहता। जोरू का गुलाम।
क्या नाम है उसका?
फूलचंद।
हा हा। अब फूल की चाँद निकालूँगा मैं यहाँ। हाँ आगे बताओ।
इस सारी वारदात का सरगना एक प्रकाशक है साहब। दो बार मरदूद ने मेरी किताब वापस कर दी। अब कहाँ जाएगा बच्चू बचकर? आप जानते हैं वही दासमल साहब।
दासमल था सरगना हाँ? तभी साले ढोल नगाड़े ले आए। वाह वाह। भाई वारदात ना हो गई, फ़िल्म की शूटिंग हो गई। सबको चक्की पिसवा दूँगा। जल्दी जल्दी नाम बताओ।
जी, भालूराम दूधवाला, रामदीन पंसारी, किशनचंद हलवाई और
पूरी रामलीला की टोली बनाई है सालों ने। बस अभी पकड़कर ले आएँगे सालों को। बस तुम तो राइटर, अब समझो अपने आप को एकदम छूटा हुआ हाँ?
मत मारो साहब मत मारो साहब छोड़ दो साहब।
झूठ बोलता है। हुजूर दरोगा साहब ये देखो इस झूठे ही करतूत।
हम्म क्या माजरा है?
इस बदमाश ने अपने मामले में झूठे ही कई बेकसूर लोगों को फंसा दिया।
अच्छा झूठा बयान देकर लगा साले के दो हाथ।
हाँ अलग कमरे में कराता हूँ इसे मज़े।
हाँ तो राइटर साहब आप तो सच बोल रहे हैं ना कहीं ख्यालों में कल्पना में हाँ? हम्म, हम्म।
अभी आप डॉक्टर गंगा प्रसाद विमल की लिखी Jhalki सुन रहे थे, Tehqiqaat. प्रस्तुतकर्ता थे रमेश चंद्र दत्त।